जैस्टी पीष्णा पेंट्स वेलकम दो रावा किष्णी किचन मैं हूँ जैस्टी पावार अलाज हम बनाएंगे चीज बाल्स जो कि बनाने में बहुत ही आसान है और काने भी तेस्टी और हिल दी तो चलो बनाना शुरू करते हैं फिर जिसे बनाने के लिए मैंने लेए चा बिल्कुर सब बनाना इसे और इसी में हमारी सारी चीजे मिलाते जाएंगे बस हो गया चाय तो आप इसे घीज दी सकते हैं लेकिन ज्यादा उबले हो रहते हैं तो इसलिए आसान इसे मैंश हो गए चिकने चिकने बनाने हमें इसे बस्त अब इसमे डालूंगी मैं सबजिया इसमें मैं कलरफूर सबजिया डालूंगी ताकि हमारे हेल्थ में भी आच्छे से कलरफूर हो जाए तोड़ असा अन्य जे मेंने बारिक बारिक काट लिया है थोड़ाशे घाज डाल दए हूमे थोड़ी शी पत्तागोवी, हरा दनिया टमाटर, शिवला मेज और लसन, हम बिल्कुल थोड़ा थोड़ा ही डाल देंगे और सारी कलर्फूर सबजीयों को हम मिला है अब दालेंगे आप इसमें मसाला, चाट मसाला, नमक हम थोड़ा ही डालेंगे क्योंकि चाट मसाले में भी नमक होता है, चिली प्लेक्स, यह आप अपने स्वादनों से डालना आप ज्यादा तीखा पसंद करते हो तो थोड़े से ज्यादा डालना, यह तो कम और ब्लैक पेपर, और आम डालेंगे इसमें और दूनी यह यह पीजा मसाला, आदा चाट, इसको अच्छी से बाइंडिंग आने के लिए मैं डाल दूंगे इस बेड कम से हमारे बॉल्स को अच्छी बाइंडिंग आ जाएगी और इसमें मैं मॉंजीला चीज ही गाए मैंने और इसमें मैं इसको गीज़ दूंगी और वी देहर सावा, इसमें आपको दिखाने के लिएक प्लेट में पहले गीजती हूं मतलब समझना आ जाएगा यह हमे कितना डालना है कि मैंने इसको गीज लिया अभी मॉंजीला चीज ही 100 ग्राम लिया और हमने इसके भी दो चीज ये प्रोसेस चीज है जो मैंने दो क्यूब लिया है और यह 100 ग्राम लें आ हम भी मिला देंगे यह इसमें चीज बाल बना दी समय आप डाइट को बिल्कुल भी बूल जाना और कभी कबार खाने में चलता है अब हम इसमें इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसके छोटे-छोटे बाल्स बना देंगे इसको मैंने अच्छे से मल ले आया और हाथ को साप करके लाया अब मैं इसके बना दूंगी छोटे-छोटे बाल्स बस एक नीम्बू के साइज कर लेना यह आपको बड़े लेकिन छोटे-छोटे बनाना अच्छे लगते हैं इसको बना करना रखते हैं जाएंगे बना लेने सबी अब हम इसको ब्रेड क्रम से कोटिन करेंगे कोटिक करकर और रखते जाएंगे सबको ऐसे करेंगे इतने अच्छे बिखरेंगे बस बड़ और इसको आप फिर से दो बारा कोटिंग करेंगे मैदा और कॉंड प्लावर के गूल से इसमे आम नमा करेंगे और इसमें बिल्कुल भी लब्स हमें नहीं रखना है अच्छे से फेट लेंगे और इसमें सब गाठे निकाल देंगे इसमें आम नमा करेंगे और इसमें बिल्कुल भी लब्स हमें नहीं रखना है अच्छे से फेट लेंगे और इसमें सब गाठे निकाल देंगे इधर मैंने ओईल कड़ाई पे आंगे तेल गरम करने के लिए रख दिया आए ताकि हमेरे कोल दर सीरे कड़ाई में जाए तेल को हमें ज्यादा गरम भी नहीं रखना है और घंडा भी नहीं में रखेंगे बस हमारी कांसिस्टेंसी हो गए अब इस गोल में हम हमारे के बॉल्स को डालेंगे फिर इसको दोबारा से ब्रेड क्रम की कोटिंग देंगे बस ऐसे किर्शे उसको पहले जैसे करना है बस बनगे हमारे बहुत फ्राय करने के लिए ऐसे हम सब बॉल्स को रेडी करेंगे और फ्राय करेंगे करेंगे लेते हैं फिर ब्रेड क्रम में डाल देते हैं यह ब्रेड क्रम से फिर हमारे पाप अच्छे से उपर से क्रंची और अंदर से बिल्कुल जूसी बनेगे क्योंकि हम इसने डेर सारा जो चीज राला आए ना उससे बनेगे जूसी और ब्रेड क्रम से बनेगे क्रंची एक एक करके हम सब बना देंगे अच्छे से फ्राय करेंगे और इसे अच्छे से ब्लाइड कर लेना नहीं तो यह फट जाएंगे तो फूरा आधनर का बैटर बाहर निकल कर आएगा उसका हुआ है इसको रिके कर छाए कर लेंगे ना के अच्छे से फ्राय करेंगे दाब के आएगल आपके अच्छे से फ्राय हो चुके हम निकालेंगे इसको प्लेट में बस हमारे चीजी बाल्स बिल्कुल रेड़ी है एके लिए यदि आप अब हम करेंगे इसकी प्लेगे बिल्कुल कृची क्रंची और जूसी बने हमारे बाल्स अब मैं आपको एक फोर्ग दिखाते हूँ आपको तोड़के दिखाते हूँ आपको तोड़के दिखाते हूँ आपको गरम ही ना तो एदे आप पीच्चा चाँ जैसा बनाए हमारे चीज बाल्स अब मैं आपको तोड़के दिखाते हूँ यह तहीं देखो ऐसे बिल्कुल यम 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 या और जूसी बने हमारे बाल्स एक दम च्योर क्रिप्सी अब हमारे बाल्स अच्छे बिल्कुल रिडी है खाने के लिए और इसको किसी की जरूरत नहीं है मतलब चटनी या सॉस के साथ में आप इसे आईसे ही खा सकते हो यह बहुत बढ़े लगते हैं आप मेहमान को स्टार्टर में या नास्टी के लिए बना सकते हो एकदम जूसी क्रिस्पी या वेजीटेबल से भरे हमारे चीज के चीज वाल लेकिन इससे बनाते हैं ध्यान रखना कि जब हम भोल बनाते हैं ना कॉन फ्लावर और मैदे का थोड़ा गाडा रखना और अच्छे से प्रेस करके फिर कडाई में चोड़ना नहीं ति यह फूड जाएंगे और अंदर का बैटर पूरा कडाई में फैल जाएगा इसलिए आप अच्छे से ध्यान से बनाना और मुझे कमेंट में लिखना की कैसे बने आपके चीज बाल्स यह दि आपको मेरे रेसिपी अच्छे लगे तो ट्राइ कीजे लाइक कीजे सब्सक्राइब कीजे और कमेंट करना बिल्कुल मद्भूई हम पिर मिलेंगे मेरे नए